नमस्कार दोस्तों, आइए आज जानते हैं होठों के फड़कने का मतलब क्या होता है। दोस्तों, आमतौर पर व्यक्ति भविष्य नहीं जानता है, लेकिन कुछ ऐसे लक्षण और संकेत होते हैं जिसके आधार पर आप अपने भविष्य में घटने वाली घटनाओं को जान सकते हैं। अंग फड़कने से भविष्य जानने की विद्या को सामुद्रिक शास्त्र कहते हैं। इसके आधार पर आप अपने जीवन का दुख और सुख जान सकते हैं। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि होठ का फड़कने का मतलब क्या होता है। आमतौर पर होठ फड़कने का परिणाम शुभ ही होता है। होठ का फड़कना अनुकूल संकेत संकेत देता है। अब जानते हैं होठ का ऊपरी हिस्सा फड़कने का मतलब क्या होता है। दोस्तों, होठ का ऊपरी हिस्सा फड़कने का मतलब है शत्रुओं का नाश। जिस व्यक्ति के होठ का ऊपरी हिस्सा फड़कता है उसके शत्रुओं का नाश हो जाता है। अगर आपके होठ का ऊपरी हिस्सा फड़कने लगे तो इसका अर्थ ये है कि आपके दुश्मन का सर्वनाश हो जाएगा। ऊपरी होठ फड़कने का शत्रुनाश का संकेत देता है। अब बात करते हैं होठ का निचला हिस्सा फड़कना। दोस्तों, होठ का नीचा निचला हिस्सा फड़कने का मतलब है मित्र से मिलन। जिस व्यक्ति के होठ का निचला निचला हिस्सा फड़के उसके मित्र का आगमन होता है। अगर आपके होठ का निचला हिस्सा फड़क रहा है तो ये समझ लीजिए आपको अपने किसी प्रिय मित्र से मुलाकात हो सकती है। अब जानते हैं दोनों होठों का फड़कना। जी हाँ दोस्तों, दोनों होठ फड़कने का मतलब है धन और पद की प्राप्ति। जिस व्यक्ति का दोनों होठ फड़कता है उसे धन, पद और प्रतिष्ठा की प्राप्ति होती है। अगर आपका दोनों होठ एक साथ फड़क रहा है तो इसका अर्थ है कि आपको धन के साथ साथ उच्च पद मिलने की संभावना है। दोनों होठ का फड़कना पद और प्रतिष्ठा का संकेत देता है। दोस्तों, ये थी समुद्र शास्त्र की जानकारी। ये जानकारी समुद्र शास्त्र में लिखी हुई पुस्तकों के अनुसार दी गई है। आप इसे 100% मान सकते हैं और 100% नकार सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आज की ये जानकारी आपको कैसी लगी? यदि अच्छी लगी है तो हमारी चैनल do Sathi TV को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप इसी प्रकार की बहुमूल्य जानकारियों से रूबरू होते रहें। वीडियो पसंद आता है लाइक कीजिए, सारे दोस्तों में शेयर कीजिए और कमेंट्स के द्वारा हमें बताइए कि आज के वीडियो में आपको कौन सी बात अच्छी लगी।
अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।